जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2020 में शरद पूर्णिमा किस दिन है, पूर्णिमा तिथि कब से शुरू है, कब समाप्त है, पूर्णिमा तिथि की पूजा की विधि क्या है। साथ ही साथ आप अगर आप शरद पूर्णिमा की रात को ये पांच उपाय करेंगे तो पूरे साल आपके घर में धन बरसेगा। वो कौन से ऐसे पांच उपाय आपको करना है शरद पूर्णिमा के दिन जिससे आपको धन की कभी कमी ना हो। दोस्तों, शरद पूर्णिमा की रात कोई मामूली चांदनी रात नहीं होती, बल्कि इस रात के अप्रतिम सौंदर्य का वर्णन कवि भी अपनी कविता में करने से खुद को रोक नहीं पाए हैं। बरसात के बाद धुले आसमान में चंदा की चांदनी देखते ही बनती है कि माँ लक्ष्मी भी इस रात को धन की वर्षा करने से खुद को रोक नहीं पाती। शरद पूर्णिमा को माँ लक्ष्मी के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। चारों ओर बिखरी चांदनी में अमृत वर्षा होती है। मान्यता है कि दीपावली से पहले माँ लक्ष्मी का स्वागत करने का यह विशेष अवसर होता है। ऐसा कहा जाता है कि इस रात को किए गए कुछ खास उपाय से आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी, आपके घर में भी धन वर्षा करा देते हैं। तो आज के वीडियो में हम वैसे पांच उपाय आपको बताएंगे जो कि आपको करने हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। सबसे पहले है इस दिन साफ सफाई का विशेष महत्व होता है। इस दिन खास करके ज़्यादा से ज़्यादा सफाई पे ध्यान दिया जाता है। माँ लक्ष्मी का वास उस घर में माना जाता है जहाँ के लोग साफ सफाई और स्वच्छता से रहते हैं। दीपावली पर लोग इसी वजह से अपने घर की पुताई करवाते हैं और साफ सफाई करते हैं। शरद पूर्णिमा से ही आपको घर की साफ सफाई करना आरंभ कर देना चाहिए। ऐसा करना बेहद शुभ माना जाता है और आपके घर से सभी प्रकार के ग्रह दोष दूर होते हैं। चूँकि माँ लक्ष्मी का इस दिन जन्मदिन मनाया जाता है, ऐसे में माता को भेंट के रूप में उनके प्रिय वस्तुएं अर्पित करनी चाहिए। इनमें सिंघाड़ा, मखाना, दही, पान और बतासे प्रमुख माने जाते हैं। शरद पूर्णिमा के दिन शाम की पूजा में आपको माँ लक्ष्मी को इन सब वस्तुओं का भोग लगाना चाहिए और फिर उसके बाद इन्हें प्रसाद के रूप में बांट देना चाहिए। आप और आपके परिवार के ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा होती रहेगी। इस दिन तुलसी पूजा का भी विशेष महत्व है। दीपावली से पहले शरद पूर्णिमा को माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए विशेष आयोजन के रूप में देखा जाता है। पूर्णिमा की सुबह स्नान करके तुलसी पर दीपक जलाएं और साथ ही सिंदूर भी चढ़ाना चाहिए। इसके अलावा तुलसी को सफ़ेद मिष्टान से भोग लगाना चाहिए। ऐसा करने वालों पर माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। कहते हैं जो तुलसी को प्रसन्न करने पर भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी स्वतः ही प्रसन्न हो जाते हैं।
शरद पूर्णिमा की रात को जागरण। माँ लक्ष्मी के जन्मदिन के रूप में शरद पूर्णिमा का त्यौहार मनाया जाता है और इस रात को सोना नहीं होता है। शरद पूर्णिमा को रात्रि जागरण करते हुए माँ लक्ष्मी का ध्यान करना चाहिए। इस रात को कोजागरी भी कहा जाता है। रात में आपको माँ लक्ष्मी के ध्यान के साथ ही विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी करना चाहिए। खीर के रूप में प्रसाद ग्रहण करें। माना जाता है शरद पूर्णिमा की चांदनी रात में अमृत वर्षा होती है। इस रात में चावल की खीर बनाकर महीन कपड़े से ढककर उसे खुले आसमान के नीचे रख देना चाहिए। दूध, चावल और शक्कर तीनों ही माँ लक्ष्मी को प्रिय है। अगले दिन सुबह स्नान के बाद खीर को माँ लक्ष्मी के प्रसाद के रूप में परिवार के सभी सदस्यों को बांट देना चाहिए। माना जाता है इस खीर को खाने से स्वास्थ्य रूपी संपदा और आरोग्य रूपी वरदान प्राप्त होता है। साथ ही आपके घर से धन की कमी भी दूर होती है। तो दोस्तों, ये मैंने कुछ उपाय बताए जो कि आपको शरद पूर्णिमा के दिन आपको करने हैं। अब चलिए जानते हैं वर्ष 2020 में शरद पूर्णिमा कब है, पूर्णिमा तिथि कब से शुरू है और कब समाप्त है। दोस्तों, आपको बता दें कि वर्ष 2020 में शरद पूर्णिमा 30 अक्टूबर को मनाई जाएगी। पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 30 अक्टूबर को संध्या काल में पाँच बज के पैंतालीस मिनट पे शुरू हो जाएगी। वहीं पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 31 अक्टूबर 2020 को रात्रि में आठ बज के अट्ठारह मिनट पे समाप्त हो जाएगी। चंद्रोदय का समय संध्या काल में 30 अक्टूबर को पाँच बज के बीस मिनट पे रहेगा। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.